नमस्कार, आप देख रहे हैं द भारत खबर। दिल्ली में Sealing और Demolition से डरे लोगों के लिए बड़ी राहत की खबर है। पूर्वी दिल्ली में एमसीडी ने मार्च 2021 तक बने मकानों को राहत देने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके तहत अब इन मकानों में तोड़फोड़ और Sealing नहीं की जाएगी। साथ ही ऐसे निर्माणों में बिजली, पानी के कनेक्शन देने का रास्ता भी साफ हो जाएगा। पूर्वी दिल्ली नगर निगम की स्थायी समिति ने फैसला लिया है कि मार्च 2021 तक बने मकानों को तोड़ा नहीं जाएगा और ना ही सील किया जाएगा। इन मकानों में बिजली, पानी का कनेक्शन देने के लिए अनापत्ति प्रमाण पत्र यानी एनओसी भी जारी की जाएगी। पूर्वी दिल्ली नगर निगम की स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में यह अहम फैसला लिया गया है। अब स्टैंडिंग कमेटी के फैसले को सदन में पास होना है। पूर्वी निगम की स्टैंडिंग कमेटी के इस फैसले से क्षेत्र में तमाम लोगों का डर खत्म होगा। स्टैंडिंग कमेटी ने सदन को बताया है कि पूर्वी नगर निगम क्षेत्र एक अव्यवस्थित और घनी आबादी वाला क्षेत्र है। यहाँ की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहा है। ज्यादातर आबादी खून पसीने की कमाई पर घर बनाने में लगी है। पूर्वी नगर निगम क्षेत्र में बड़ा हिस्सा ऐसा है जहां घर बनाने के लिए निगम से नक्शे पास नहीं किए जा सकते। पूर्वी निगम की स्टैंडिंग कमेटी ने स्पष्ट किया है कि बिना नक्शे के निर्माण करने पर अवैध निर्माण की विभिन्न धाराओं में निगम को क्षेत्र में तोड़फोड़ और Sealing की कार्रवाई करनी पड़ती है। पूर्वी दिल्ली नगर निगम क्षेत्र में हजारों ऐसे नए निर्माण हैं जिन पर तोड़फोड़ या फिर Sealing की तलवार लटकी हुई है। उनके इस निर्णय से ऐसे हजारों लोगों को राहत मिलेगी और बिजली विभाग और दिल्ली जल बोर्ड से लोगों के घरों में बिजली पानी का कनेक्शन मिल सकेगा। आप देख रहे हैं द भारत खबर। बाकी की खबरों के लिए आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिए। शुक्रिया।